अध्याय पंद्रह। बुद्धिमान वरदराज। आपने एक कहावत तो सुनी ही होगी, करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान, रसरी आवत जात ते सिल पर परत निशान। अर्थात किसी बात या काम का बार बार अभ्यास करने से मूर्ख व्यक्ति भी चतुर बन जाता है। यह लोकोक्ति वरदराज के जीवन से लोकप्रिय हो गई। आइए अब हम आपको वरदराज की कहानी सुनाते हैं। वरदराज नाम का एक बालक था। जब वह पाँच वर्ष का हो गया तब उसे पढ़ने के लिए गुरुजी के आश्रम में भेज दिया गया। उन दिनों बालक गुरु के आश्रम में रहकर शिक्षा प्राप्त किया करते थे। वरदराज एक मंदबुद्धि बालक था। वह एक साल की पढ़ाई में तीन साल लगाता था। गुरुजी का पढ़ाना उसकी समझ में कुछ नहीं आता था। उसके सहपाठी उसका मजाक उड़ाते थे। वैसे वरदराज स्वस्थ और हृष्ट पुष्ट बालक था। शक्ल सूरत से भी वह अच्छा था, पर पढ़ाई के मामले में वह निरा मूर्ख था। उसे आश्रम में पढ़ते हुए पांच वर्ष बीत चुके थे, पर वह अभी तक कुछ भी नहीं सीख पढ़ पाया था। उसके साथ आए बालक उससे काफ़ी आगे निकल गए थे। गुरुजी वरदराज से पूरी तरह निराश हो गए थे। एक दिन वे बोले, बेटा वरदराज, पढ़ना लिखना तुम्हारे वश की बात नहीं है। मैंने काफ़ी कोशिश की, परंतु कुछ भी लाभ दिखाई नहीं देता। लगता है तुम्हारे भाग्य में विद्या नहीं है। अतः अपने घर लौट जाओ और वहाँ का काम काज देखो। वरदराज को लगा कि वह घर जाकर पिताजी को क्या मुंह दिखाएगा। वह उनसे कैसे कहेगा कि गुरुजी ने उसे पढ़ाने से मना कर दिया है। वरदराज को अपना भविष्य अंधकार में दिखाई देने लगा। गुरुजी की आज्ञा का पालन करते हुए उसने अपने सामान की गठरी बांधी, गुरुजी के चरण छुए और भारी मन से विदा हुआ। वह आश्रम से प्रातःकाल चला था। अब दोपहर हो गई थी।
गुरुजी ने उसे रास्ते में खाने के लिए थोड़ा सा सत्तू दे दिया था। अब उसे भूख प्यास लग आई थी। रास्ते में उसे एक कुआँ दिखाई दिया। वरदराज कुएँ की जगत पर गया। वहाँ उसने देखा कि जगत पर पानी खींचने की रस्सी की रगड़ से पत्थर में जगह-जगह गड्ढे बने हुए हैं। वरदराज के दिमाग में बिजली सी कौंध गई। उसने सोचा, बार-बार की रगड़ से कोमल रेशों से बनी रस्सी कठोर पत्थर को काट सकती है। मिट्टी के घड़ों को पत्थर पर रखने से गड्ढा बन सकता है। क्या बार-बार लगातार अभ्यास करने से मुझे पढ़ना लिखना नहीं आ सकता? वरदराज ने निश्चय किया, मैं परिश्रम करूंगा। मैं देखता हूं कि फिर मुझे विद्या कैसे नहीं आती। अब की बार उसके मन में कुछ कर दिखाने का संकल्प था। अब एक दूसरे प्रकार का वरदराज था। वह आश्रम की ओर लौट पड़ा। सूर्य छिपने से पहले ही वह गुरुजी के पास जा पहुंचा। गुरुजी उसे देखते ही बोले, बेटे वरदराज, अभी तक तुम अपने घर नहीं गए क्या? वरदराज नम्रतापूर्वक बोला, गया तो था गुरुजी, पर आधे रास्ते से लौट आया। अब मेरी आंखें खुल गई हैं। अब मैं पूरी लगन और परिश्रम से पढ़ूंगा और आपको कभी शिकायत का अवसर नहीं दूंगा। गुरुजी का हृदय पिघल गया। बोले, चलो ठीक है, कुछ दिन और देख लेता हूँ। वरदराज ने पढ़ाई आरंभ की। वह देर रात तक पढ़ता रहता और प्रातः सबसे पहले उठ जाता। वह एक भी क्षण बेकार नहीं गवाता था। अब पाठ याद करना उसे सरल लगने लगा। गुरुजी और दूसरे छात्र इस परिवर्तन को देखकर आश्चर्यचकित रह गए। कल का बुद्धू वरदराज अब बुद्धिमान बन गया। यह उसकी लगन और कठोर परिश्रम का चमत्कार था। बच्चों, यही वरदराज आगे चलकर प्रसिद्ध विद्वान बना। संस्कृत में पाणिनि के व्याकरण को समझने में विद्यार्थियों को बहुत परिश्रम करना पड़ता था। वरदराज ने उनकी कठिनाई को दूर करने के लिए लघु सिद्धांत कौमुदी की रचना की। इन्हीं पंडित वरदराज ने मुग्ध बोध नामक संस्कृत के सरल व्याकरण की भी रचना की। शब्दार्थ: रसरी, रस्सी, परिवर्तन, बदलाव, मंद बुद्धि, धीमी बुद्धि वाला, आश्चर्यचकित, हैरान रह जाना, हृष्ट पुष्ट, ताकतवर, सुजान, चतुर, कौंधना, चमक जाना, परिश्रम, मेहनत, लोकोक्ति, लोगों में प्रचलित बात, प्रसिद्ध, मशहूर, जड़मति, मूर्ख, निराश, उम्मीद न रहना।
Hope you liked the video. Please subscribe for more videos and click the bell icon to get new video updates. Thank you.